कोशिश के बावजूद भी हो जाती है कभी हार, कोशिश के बावजूद भी हो जाती है कभी हार, थक कर मत बैठना मेरे यार, थक कर मत बैठना मेरे यार, बढ़ते रहना आगे, चाहे जैसा भी हो मौसम, बढ़ते रहना आगे, चाहे जैसा भी हो मौसम, पा लेती मंजिल चींटी भी गिर गिर कर कई बार। नमस्कार साथियों, मैं राजकुमार आप सभी का स्वागत करता हूं अपने परिवार pvrstudy. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं कि सब कुछ अच्छा चल रहा होगा, आपकी पढ़ाई लिखाई चल रही होगी सुचारू रूप से, अच्छी तरह से। तो चलिए, आपका जो ये बैच चल रहा था जिसका नाम है कि मैथ आएगी नहीं बल्कि दौड़ेगी, तो भैया ये मैथ हम लोग दौड़ाएंगे कैसे? हमारे साथ पूरे बने रहना 10 मिनट, बहुत बड़ी क्लास नहीं चलाएंगे, वीडियो छोटा देते हैं क्योंकि बच्चे को पढ़ने में ज़्यादा मज़ा नहीं आता है, इसलिए हम क्लास बहुत बड़ी नहीं चलाते। जिनको बड़ी क्लास लेना है नीचे नंबर चल रहा है, संपर्क करें और उसको भी देखें। चलिए, आज का हमारा जो टॉपिक है वो सब क्लियर है, सामने आपको दिख रहा है टुडेज टॉपिक। ये हिंदी में लिखा है, इंग्लिश में भी लिखा है, कोई भी टेंशन नहीं लेना, चाहे आप हिंदी बोलते हो या इंग्लिश बोलते हो। इंग्लिश मुझे भी बहुत अच्छी नहीं आती, लेकिन मैं ऐसी बताऊंगा कि आपको समझ में आ जाएगी। चलो, हिंदी तो बहुत बेहतर बताऊंगा, देसी भाषा में, अवधी। चलो, आज क्या पढ़ेंगे? डिजिट। डिजिट मीन्स अंक। आपने डिजिटल इंडिया सुना होगा, अभी बात करते हैं सबके बारे में। नंबर, क्लासिफिकेशन ऑफ नंबर का मतलब संख्याओं का वर्गीकरण, यानी संख्याएं कितनी प्रकार की होती हैं। जैसे कुछ मैंने नमूने के तौर पे यहाँ पे पेश किया है, natural number, whole number, integer number, prime number, composite number, odd number, even number, अरे बहुत सारी नंबर हैं, सबका आएगा नंबर, बस देखते रहो। देखो, अगर हम आपसे पूछे कि डिजिट क्या होता है, व्हाट इज डिजिट, तो भैया अगर गणित पढ़ना है तो अंक के बारे में तो जानना ही होगा। जैसे कहते हैं ना आ, कि समुद्र में रहिए और पानी से परहेज करिए, तो फिर ऐसा हो नहीं सकता है। तो मैथ अगर शुरू करना है तो अंक के बारे में जानना मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। देखिए, जो हम लिखते पढ़ते हैं वही क्या है, अंक है। हम इसको पहचानते तो हैं लेकिन जानते नहीं हैं। मतलब अगर आपसे कहीं कोई पूछ ले कि अंक क्या है, तो आप उनको ये लिख के तो दिखा दोगे नमूना, लेकिन आप उन्हें समझाओगे कैसे आखिर अंक है क्या। हम्म देखिए, इसको कई तरह से डिफाइन किया जा सकता है और अपने अपने अकॉर्डिंग। वैसे तो किसी परीक्षा में मुझे नहीं लगता कि इसकी परिभाषा पूछी जाएगी, लेकिन हाँ आपको मालूम होना चाहिए। तो इसे अपने अपने आधार पे आप लोग इसे डिफाइन कर सकते हो, इसकी डेफिनेशन दे सकते हो। जैसे कि हमारे अकॉर्डिंग जो भी हमें जानकारी मिली है उसके अकॉर्डिंग आप लोग लिख लीजिए। हिंदी इंग्लिश दोनों में बता दूंगा, लिखिए। A digit is a symbol.
लिख रहे हैं जो लोग वो ध्यान दें, फिर से मैं बोल रहा हूँ। A digit is a single symbol. अब कहोगे भैया ये सिंगल सिंबल क्या है? यूज टू मेक न्यूमेरल। बड़ा अजीब सा बात है, चलो लिखो। A digit is a single symbol, single और ये सिंबल बोल रहा हूं, सिंबल, सिंबल मतलब वो आ, जैसे किसी चीज को डिनोट करने के लिए हम लोग सिंबल का यूज करते हैं ना, समझ रहे हो, संकेत एक प्रकार से, ठीक है। Digit is a single symbol use to make numeral, use to make numeral, ठीक है, लिख लो आप सभी, use to make numeral, numeral मतलब वही नंबर, या फिर नंबर लिख लो, यूज टू मेक नंबर, ठीक है। एग्जाम्पल, एग्जाम्पल लिखो नीचे, जीरो, अरे भाई नौ तक लिख लो, zero one two three four five six seven eight nine are the digit, are the ten digit, okay, are the ten digit, हो गया। जिनको नहीं समझ में आएगा वो बताएंगे। देखो इसको हिंदी में कैसे लिखोगे, a digit is a single symbol, तो आप इसे ऐसा लिख सकते हो कि जो अंक एक ऐसा सिंबल है, अंक एक ऐसा संकेत है जिसको हम संख्याओं को लिखने के लिए प्रयोग करते हैं। जो शुद्ध भाषा में लिखना चाहे हिंदी में लिख लें, अंक एक ऐसा संकेत है जिसको हम संख्याएं लिखने में प्रयोग करते हैं। बस ये एक प्रकार से सिंबल है। जैसे आपने देखा होगा मैथमेटिक्स में बहुत चीज़ों का सिंबल होता है, उसी सिंबल से ही काम बन जाता है। जैसे पाई, ये पाई का सिंबल होता है। हाँ, जो लोग मैथ वगैरह के अलावा साइंस भी पढ़े हैं, कैपिटल जी स्मॉल जी इसका मतलब जानते होंगे वो लोग, है ना, जानते हो ना, ये सब जानते हो ना, क्या बोलते हैं इसको ये। तो ये सभी क्या है, एक प्रकार से विशेष रूप से सिंबल हैं। जैसे अगर pvrstudy की बात करें तो बिना pvrstudy लिखे इसका लोगो जो है वो भी क्या एक सिंबल है, है ना, मतलब वहां से भी पहचान होती है। तो ये हो गया डिजिट। हाँ, इसमें थोड़ा सा और भी लिखवाना था क्या, बस वही था, are the ten digit अभी यूज एवरी डे न्यूमेरल। और भी आगे अच्छे से लिखवा दें क्या, एक एग्जाम्पल दूसरा लिख लो और भी कुछ क्लियर कर लो। एग्जाम्पल अगला लिख लो एक, लिखो द न्यूमेरल, द न्यूमेरल। देखो मैं हिंदी में भी बता दूंगा, आप टेंशन मत लेना, ये थोड़ा सा सबके समझ में आता है, थोड़ा स्टैंडर्ड अगर इंग्लिश भी होती तो इस वजह से हमारी कोशिश है कि थोड़ा सा चेंजिंग हो, ठीक है। The numeral one five three, one five three is made of, is made of, अभी हिंदी में भी बताऊंगा, three digit is made of three digit one comma five comma three. इसको हिंदी में कैसे लिखोगे, देखो हिंदी में ऐसे लिख लो, हिंदी में ऐसे लिख लो, संख्या संख्या एक सौ तिरपन, संख्या एक सौ तिरपन, तीन अंक, सॉरी तीन अंकों, संख्या एक सौ तिरपन तीन अंकों वन कमा फाइव कमा थ्री से मिलकर बनी है, से मिलकर बनी है। बस हो गया। मतलब समझ गए कि जो संख्या है भैया एक सौ तिरपन वो वन फाइव थ्री से मिलकर बनी है। जैसे अगर मैंने टू फोर सेवन लिखा तो ये क्या है, ये अंक दो चार सात से मिलकर बनी है। तो यही होता है इसका वास्तव में मतलब, समझ गए ना। बाकी ज़्यादा इसमें कुछ कहीं आता है नहीं। इसको ऐसे भी समझ लो मोटा मोटा और भी एग्जाम्पल के तौर पे, आ, जैसे आपने पढ़ा होगा इंग्लिश में वर्ड और लेटर, हम सभी जानते हैं कि छब्बीस लेटर होता है इंग्लिश में, जैसे A B C dot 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 Z तक होता है ना बच्चा, तो ये सभी एक एक लेटर होते हैं। लेकिन अगर हमें काऊ लिखना है तो क्या होता है, काऊ लिखना होता है हमें तो एक से अधिक लेटर का यूज होता है। तो ऐसे जान लो आप, आ, जैसे मान लो लेटर में क्या क्या है, सी है, ओ है, डब्लू है, तो उसी तरह से इसमें जैसे वन है, टू है, फाइव है, तो ये फाइनल में एक सौ पच्चीस बन जाता है। दोनों में अंतर समझ में आ गया ना। जैसे लेटर में हम एक एक लेटर मिला करके तो एक वर्ड बनाते हैं, उसी तरह से संख्याओं में हम एक एक अंक मिला करके क्या करते हैं, एक एक डिजिट मिला करके एक संख्या तैयार करते हैं। बात समझ में आई ना। तो ये अकेले कभी एक वर्ड नहीं कहलाएगा कि सी एक अकेला वर्ड है और वन एक अकेली संख्या है। हाँ, लोग प्रायः बोलते हैं कि वन भी एक संख्या है, दो भी एक संख्या है, वो अलग बात है, बोलने को लोग कुछ भी बोलते हैं, लेकिन रियल में यही है कि जो ये डिजिट माने जाते हैं, अंक होते हैं अकेले। अगर एक से अधिक है तो आप उनको संख्या बोल सकते हो, मतलब दस के, हाँ दस से शुरू हो जाता संख्या, लेकिन उसके पहले जो होते हैं सभी डिजिट होते हैं, अंक होते हैं। इसके बाद अब हम बात करते हैं मुख्य रूप से संख्या क्या होती है। तो भैया संख्या की बहुत सारी परिभाषाएं हैं, बहुत सारा सिस्टम है, इसका भी समझ लो। आ, संख्या क्या है, देखो इसकी ढेर सारी परिभाषा है। विकिपीडिया के अकॉर्डिंग जो हमें नॉलेज मिली वो मैं आपको बता रहा हूँ कि संख्या एक गणितीय वस्तु है, संख्या एक गणितीय वस्तु है जिसका जिसका उपयोग गणना गणना, माप माप व लेबल। संख्या एक गणितीय वस्तु है, क्या है, वस्तु है, जिसका उपयोग गणना, माप और लेबल में किया जाता है। इसको ऐसे समझ लो, गणना, जैसे आपने देखा होगा भारत की जनगणना हुई थी 2018 में, तो गणना का मतलब भाई गिना गया था कि कितने लोग हैं अपने देश में और कितने नए लोग आ रहे हैं धरती पे, उनकी अभी काउंटिंग नहीं हुई, दस साल हो गया शायद, है ना। तो गणना में यूज किया गया। माप, माप का मतलब जैसे दूध अगर है तो दूध अगर मान लो एक बाल्टी में रखा है तो उसको नापा जाता है कि भैया कितना लीटर है ये, तीन लीटर है, आठ लीटर है, दस लीटर है, ये क्या हो गया, उसका माप हो गया, उसमें भी संख्या का यूज हुआ। बाकी लेबल, लेबल में भी बहुत सारी चीज़ें होती है, जैसे आप देखते हो ठंडी में पारा गिर जाता है, गर्मी में बढ़ जाता है, हाँ, उसमें भी एक प्रकार से मापी की जाती है।
और भी बहुत सारी चीज़ें हैं इसमें आप लोग नापते हैं जो, तो यही सब क्या होता है, ये संख्या की परिभाषा हो गई। बाकी इसको इंग्लिश वाले इंग्लिश में भी समझ लें। और नंबर is लिखना पड़ेगा, लिखो आप लोग इंग्लिश में, जो लोग लिखना चाहें। देखो हिंदी इंग्लिश दोनों में समझोगे तो ज़्यादा बेहतर समझ में आएगा। जो बच्चे कर्नाटक से हैं, उड़ीसा से हैं, पंजाब से हैं या फिर कहीं अन्य राज्य से हैं जहाँ पे हिंदी बहुत अच्छी नहीं बोली जाती है, उनके लिए समस्या होती है। अगर हम शुद्ध हिंदी में लिखते हैं तो वो काफ़ी परेशान होते हैं। देखिए, a number is an arithmetic value, a number is an arithmetic, भाई ये ऐसे है arithmetic value, okay. A number is an, यहाँ पे एन लिखना, A N N, arithmetic value used for, used for representing, representing the quantity and used in making, used in making calculation. मतलब आपको कुछ समझ में आया, एक बार फिर से सुन लो। A number is an arithmetic value, a number is an arithmetic value used for, used for representing, representing the quantity. Quantity मतलब होता है मात्रा, जैसे अभी मैंने आपको बताया ना, एक लीटर दूध, पाँच लीटर दूध, दो किलो आलू, आठ किलो चावल, ये मतलब क्या है, एक मात्रा, ठीक है। And used for making calculation, भाई कैलकुलेशन में भी नंबर संख्या का यूज किया जाता है। आप कुछ भी जोड़ना घटाना करते हो, ऐसे कुछ भी करते हो, उसमें भी क्या होता है, नंबर का यूज होता है, होता है कि नहीं। ये हिंदी इंग्लिश की दोनों की अलग अलग तरह से परिभाषाएं हो गई इनकी। तो साथियों वैसे हमें लग रहा है ये क्लास ज़्यादा बड़ी हो रही है। अगर आप इस क्लास को एक एक घंटे, आधा आधा घंटे पढ़ना चाहते हैं, बड़ी बड़ी क्लास और पूरी क्लास एक साथ पाना चाहते हैं, तो देखिए नंबर स्क्रीन पे चल रहे हैं, आप कांटेक्ट करिए। हाँ, सबसे आसान भाषा में बता दूं, बिना कांटेक्ट किए भी आप क्लास ले सकते हैं। उसके लिए आप pvrstudy का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर से, pvrstudy ऐप, और वहाँ से आपको पूरा कोर्स इकट्ठा मिल जाएगा। तुरंत जा करके वहाँ से इनरोल करें। और अगर आप ऐसे नहीं करना चाहते तो यूट्यूब पे pvrstudy channel को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पर pvrstudy page को फॉलो करें और घर बैठे पढ़ते रहें। ऐसे ही एवरीडे हम one video one live session आपके लिए लाते रहते हैं। प्रायः हमारी जो क्लासें इस समय सुबह पाँच बजे, सात बजे, रात के नौ बजे के बीच में चल रही हैं। इनमें से हो सकता है कोई टाइम चेंज होता है अगर, तो नंबर पे संपर्क करिए। मिलते हैं फिर अगली क्लास में। पूरा क्लास देखने के लिए दिल से धन्यवाद। और हाँ, याद रखना, चैनल सब्सक्राइब जरूर करना, जिससे कि आप घर बैठे मैथ सीख सको पूरी गारंटी के साथ। उम्मीदों को कभी खोया नहीं करते, मंजिल हो घर दूर तो रोया नहीं करते, और रखते हैं जो दिल में तड़प कुछ कर दिखाने का, वो दिन में क्या रातों को भी सोया नहीं करते। जय हिंद।